नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? I hope आप सब मजे में ही होंगे। दोस्तों आज की ये वाली वीडियो काफ़ी ज़्यादा धमाकेदार होने वाली है, because आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को अठारह ऐसे स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जो कि यहाँ पे जनवरी के मंथ के अंदर धमाकेदार stock bonus, stock split, dividend and buyback देने जा रहे हैं। एंड दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर इन्हीं अठारह स्टॉक्स की मैं आप लोगों को पूरी डिटेल्स दूंगा, बताऊंगा इन्होंने क्या क्या चीज़ें अनाउंस करी हैं एंड किस किस वैल्यूज से अनाउंस करी हैं। साथ ही साथ मैं बताऊंगा इनका करंट स्टॉक प्राइस क्या चल रहा है एंड इसके साथ ये भी बताऊंगा इन्हीं अनाउंसमेंट्स को देने की एक्स डेट्स क्या होने वाली है। तो चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप इस वीडियो को एंड तक देखना एंड कहीं पे भी स्किप मत करना, because अगर आप इस वीडियो को कहीं पे भी स्किप करोगे तो आप काफी ज्यादा इन्फॉर्मेशन मिस कर जाओगे इन्हीं अठारह स्टॉक्स के बारे में, जो कि पर्सनली मैं नहीं चाहता यहाँ पे आप कोई भी इन्फॉर्मेशन मिस करो, इसलिए इस वीडियो को एंड तक देखना एंड कहीं पे भी स्किप मत करना। चलिए दोस्तों अभी के भी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बताता हूं आपको कौन से अठारह स्टॉक्स जो कि यहाँ पे जनवरी के मंथ के अंदर धमाकेदार stock bonus, stock split, dividend and buyback देने जा रहे हैं। चलिए दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है GM Polyplast limited and company का current stock price currently one thousand two hundred and twenty one rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे स्टॉक bonus अनाउंस किया है सिक्स इस टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक है तो यहाँ पे आपको छह स्टॉक्स एज अ bonus मिलेंगे, मतलब टोटल में यहाँ पे आपका एक स्टॉक सात स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड स्टॉक bonus को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो फोर्थ ऑफ जनवरी की होने वाली है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है Shriram finance limited and company का current stock price currently one thousand three hundred rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे dividend अनाउंस किया फिफ्टीन रुपीस पर स्टॉक के हिसाब से एंड इस dividend को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो थर्ड ऑफ जनवरी की होने वाली है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है गोयल एल्यूमिनियम एंड कंपनी का current stock price currently one hundred and eighty six rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है टेंथ ऑफ जनवरी को एंड यहाँ पे जो पर्पस रहने वाला है वो स्टॉक split को लेकर रहने वाला है। तो आप इस स्टॉक को अपनी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर सकते हो, because अगर कंपनी ने काफी अच्छी रेशियो से यहाँ पे स्टॉक split अनाउंस कर दिया जैसे कि वन इस टू टेन या फिर टू इस टू टेन के रेशियो से, तो डेफिनेटली हमें स्टॉक के अंदर में काफी अच्छी रैली देखने को मिल जाएगी। आइए बात करते हैं यहाँ पे हमारे अगले स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है Rama steel tubes and company का current stock price currently one hundred and seventy two rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे स्टॉक bonus अनाउंस किया है फोर इस टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक है तो यहाँ पे आपको चार स्टॉक्स एज अ bonus मिलेंगे, मतलब टोटल में यहाँ पे आपका एक स्टॉक पांच स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड स्टॉक bonus को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो सिक्स्थ ऑफ जनवरी की होने वाली है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है राजनीश वेलनेस एंड कंपनी का current stock price currently twenty nine rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे स्टॉक split अनाउंस किया वन इस टू टू के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक है तो यहाँ पे आपका एक स्टॉक टोटल दो स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड स्टॉक split को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो नाइन्थ ऑफ जनवरी की होने वाली है।
अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है secure credentials limited and company का current stock price currently one hundred and five rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे स्टॉक bonus अनाउंस किया है थ्री टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक है तो यहाँ पे आपको तीन स्टॉक्स एज अ bonus मिलेंगे, मतलब टोटल में यहाँ पे आपका एक स्टॉक चार स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड स्टॉक bonus को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो फोर्थ ऑफ जनवरी की होने वाली है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है persistent systems limited and company का current stock price currently three thousand eight hundred rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है एटीन्थ ऑफ जनवरी को एंड यहाँ पे जो पर्पस रहने वाला है वो dividend को लेकर रहने वाला है। तो आप इस स्टॉक को अपनी वॉच लिस्ट के अंदर में जरूर से ऐड कर लीजिएगा, because अगर कंपनी ने काफी अच्छी वैल्यू से यहाँ पे dividend अनाउंस कर दिया तो डेफिनेटली हमें स्टॉक के अंदर में काफी अच्छी रैली देखने को मिल जाएगी। एंड अगर ये स्टॉक आपकी वॉच लिस्ट के अंदर में ऑलरेडी एडेड होगा तो आप इसे सही टाइम पे परचेस कर पाओगे, जिसकी वजह से यहाँ पे आपको dividend का बेनिफिट तो मिल ही जाएगा, साथ ही साथ में शॉर्ट टर्म के अंदर में स्टॉक के अंदर में जो भी रैली आएगी उसका भी बेनिफिट यहाँ पे आप लोगों को मिल जाएगा। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है कफोर्ज लिमिटेड एंड कंपनी का current stock price currently thirty eight hundred rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है ट्वेंटी ऑफ जनवरी को एंड यहाँ पे जो पर्पस रहने वाला है वो dividend को लेकर रहने वाला है। तो आप इस स्टॉक को भी अपनी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर सकते हो, because अगर कंपनी ने काफी अच्छी वैल्यू से यहाँ पे dividend अनाउंस कर दिया तो डेफिनेटली इस स्टॉक के अंदर में भी हमें काफी अच्छी रैली देखने को मिल जाएगी। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है soft sole India and company का current stock price currently one hundred and sixty one rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे buyback अनाउंस किया one hundred and seventy rupees पर स्टॉक के हिसाब से, जिसका मतलब ये है अगर आप buyback के अंदर में अपना एक स्टॉक कंपनी को वापस सेल करते हो तो कंपनी आपको एक स्टॉक के बदले में एक सौ सत्तर रुपये दे देगी। एंड इस buyback की जो एक्स डेट होने वाली है वो थर्टीन्थ ऑफ जनवरी की होने वाली है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है विप्रो लिमिटेड एंड कंपनी का current stock price currently four hundred rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है थर्टीन्थ ऑफ जनवरी को एंड यहाँ पे जो पर्पस रहने वाला है वो भी dividend को लेकर रहने वाला है। तो आप इस स्टॉक को भी अपनी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर सकते हो, because अगर कंपनी ने काफी अच्छी वैल्यू से dividend अनाउंस कर दिया तो इस स्टॉक में तो हमें डेफिनेटली रैली देखने को मिल ही जाएगी। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है कर्नावती फाइनेंस एंड कंपनी का current stock price currently one hundred and fifty two rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है थर्ड ऑफ जनवरी को एंड यहाँ पे जो पर्पस रहने वाला है वो स्टॉक split को लेकर रहने वाला है। तो आप इस स्टॉक को भी अपनी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लीजिएगा, because अगर कंपनी ने वन इस टू टेन या फिर टू इस टू टेन के रेशियो से स्टॉक split अनाउंस किया तो डेफिनेटली इस स्टॉक के अंदर में हमें काफी अच्छी रैली देखने को मिल जाएगी। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है Rehtan TMT limited and company का current stock price currently four hundred and forty four rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे stock bonus and stock split दोनों ही चीजें साथ में अनाउंस करी हैं। स्टॉक bonus अनाउंस किया इलेवन इस टू फोर के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी के चार स्टॉक्स है तो यहाँ पे आपको ग्यारह स्टॉक्स एज अ bonus मिलेंगे, मतलब टोटल में यहाँ पे आपके चार स्टॉक्स पंद्रह स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएंगे। एंड वहीं उसके बाद में आपको स्टॉक split मिलेगा वन इस टू टेन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक है तो यहाँ पे आपका एक स्टॉक टोटल दस स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएगा। तो अगर हम टोटल इन दोनों रेशियोज को कंबाइन कर दे तो अगर आपके पास में इस कंपनी के चार स्टॉक्स होंगे तो आपके चार स्टॉक्स टोटल 150 स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएंगे। And stock bonus and split को देने की जो एक्स डेट है वो अभी तक अपकमिंग में है, तो कंपनी की तरफ से जैसी कोई भी ऑफिशियल announcement आता है एक्स डेट को लेके मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा।
अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है आईआरबी इंफ्रास्ट्रक्चर एंड कंपनी का current stock price currently three hundred and five rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है फोर्थ ऑफ जनवरी को एंड यहाँ पे जो पर्पस रहने वाला है वो स्टॉक split को लेकर रहने वाला है। तो आप इस स्टॉक को भी अपनी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर सकते हो, because अगर कंपनी ने वन इस टू टेन या फिर टू इस टू टेन के रेशियो से स्टॉक split अनाउंस कर दिया तो डेफिनेटली इस स्टॉक के अंदर में भी हमें रैली देखने को मिल सकती है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है A B B India and company का current stock price currently two thousand nine hundred and thirty rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है टेंथ ऑफ फरवरी को। अभी टेंथ ऑफ फरवरी में तो टाइम है, बट अभी से आप इस स्टॉक को अपनी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर सकते हो, because यहाँ पे जो मीटिंग का पर्पस होने वाला है वो dividend को लेकर रहने वाला है। एंड अगर कंपनी काफी अच्छी वैल्यू से dividend अनाउंस करती है जो कि काफी ज्यादा एक्सपेक्टेड है, तो हमें डेफिनेटली इस स्टॉक के अंदर में काफी अच्छी रैली देखने को मिल जाएगी। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है Supreme Petrochemical Limited and company का current stock price currently seven hundred and sixty six rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे स्टॉक split अनाउंस किया वन इस टू टू के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक है तो यहाँ पे आपका एक स्टॉक टोटल दो स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड स्टॉक split को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो फिफ्थ ऑफ जनवरी की होने वाली है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है KPI green energy limited and company का current stock price currently nine hundred rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे स्टॉक bonus अनाउंस किया वन इस टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक है तो यहाँ पे आपको एक स्टॉक एज अ bonus मिलेगा, मतलब टोटल में यहाँ पे आपका एक स्टॉक दो स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड स्टॉक bonus को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो सेवनटीन्थ ऑफ जनवरी की होने वाली है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है ग्लोब कॉमर्शियल्स एंड कंपनी का current stock price currently forty three rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे स्टॉक bonus अनाउंस किया वन इस टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक है तो यहाँ पे आपको एक स्टॉक एज अ bonus मिलेगा, मतलब टोटल में यहाँ पे आपका एक स्टॉक दो स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड स्टॉक bonus को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो सिक्स्थ ऑफ जनवरी की होने वाली है। आइए अब बात करते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है विष्णु केमिकल्स एंड कंपनी का current stock price currently one thousand and five hundred rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे स्टॉक split अनाउंस किया वन इस टू फाइव के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक है तो यहाँ पे आपका एक स्टॉक टोटल पांच स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड स्टॉक split को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो ट्वेल्थ ऑफ जनवरी की होने वाली है। एंड दोस्तों आज की वीडियो के अंदर इतना ही, यही अठारह स्टॉक्स थे जो कि यहाँ पे जनवरी के मंथ के अंदर धमाकेदार stock bonus, stock split, dividend and buyback देने जा रहे हैं। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because Fino media के अंदर आपको ऐसी स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.